नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, हिंदू धर्म में नौ ग्रहों का वर्णन मिलता है। सप्ताह के प्रत्येक दिन का स्वामी ग्रह को माना जाता है। सप्ताह के उस दिन उस दिन से संबंधित ग्रह की पूजा करनी चाहिए। जैसे शनिवार के दिन shani dev ki puja की जाती है। शास्त्रों में शनि को न्याय का देवता माना जाता है। कुछ लोग शनि को अत्यंत क्रूर मानते हैं, इसी कारण से वे शनि से डरते हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। शनि एक न्यायप्रिय ग्रह है। वह मनुष्यों के कर्मों के आधार पर ही उन्हें फल अथवा दंड देते हैं। अच्छे काम करने वालों को शनि से डरने को जरूरत नहीं है। ईमानदार लोगों के लिए शनि मोक्ष प्रदान करने वाले हैं, लेकिन पापियों के लिए शनि अत्यंत कष्टकारक है। जो लोग चोरी करते हैं अथवा दूसरों को जानबूझकर कष्ट देते हैं, शनि उनके लिए अत्यंत क्रूर और दुखदायक है। न्याय के देवता शनि की महिमा अपरंपार है। जो शनि की सच्ची भक्ति करता है और जो शनिवार को shani dev ki puja करता है, शनि उस पर मेहरबान होते हैं, उसकी हर मनोकामना को पूर्ण करते हैं। यदि आपके जीवन में परेशानी चल रही है, जीवन कष्टों से भरा हुआ है, आर्थिक तंगी है, अर्थात आप कर्ज से परेशान है, तो shani dev की शरण में अवश्य जाएं। शनिदेव आपको कभी निराश नहीं करेंगे। यदि आप सदा ही अच्छे कर्म करते हैं, दूसरों का फायदा नहीं उठाते हैं, ईश्वर में आस्था रखते हैं, तो shani dev आपकी झोली खुशियों से भर देंगे। आज हम आपको बताने जा रहे हैं शनिवार के दिन किए जाने वाले महत्वपूर्ण उपायों के बारे में। जो भी मनुष्य शनिवार के दिन यह उपाय करता है, shani dev उसे इतना देते हैं कि उसकी कई पीढ़ियां सुख से जीवन व्यतीत करेंगी। आइए जान लेते हैं शनिवार को हमें कौन से उपाय करने चाहिए। सबसे पहला उपाय, शनिवार के दिन पीपल के पेड़ की पूजा करना उत्तम फल प्रदान करता है। शनिवार को किसी भी पीपल के पेड़ पर कच्चे सूत के धागे को सात बार लपेटना चाहिए और ऐसा करते समय मन में शनिदेव का ध्यान करना चाहिए। ऐसा करने से आपके मार्ग में आ रही रुकावटें और संकटों का नाश हो जाएगा। शनिदेव आपके कार्य के मार्ग में आ रही बाधाओं को नष्ट कर डालेंगे। दूसरा उपाय, यदि पति पत्नी के जीवन में प्रेम की कमी है, बार बार दोनों के बीच में वाद विवाद और लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, तो आपको शनिवार के दिन पीपल के पेड़ की जड़ में थोड़े से काले तिल चढ़ाने चाहिए और उसके बाद जल चढ़ाना चाहिए। इससे पति पत्नी के बीच में प्रेम बढ़ता है। तीसरा उपाय, अगर किसी व्यक्ति को नौकरी नहीं मिल रही है, सारा परिश्रम व्यर्थ जा रहा है, हर अवसर हाथ से निकलता जा रहा है, तो आपको शनिवार के दिन काला कोयला घर पर लाना चाहिए और शनि देव का स्मरण करते हुए उसे जल में प्रवाहित कर देना चाहिए। इससे नौकरी संबंधी जितनी भी मुश्किलें हैं वह समाप्त हो जाएंगी। पांचवा उपाय, अगर आपके जीवन में धन की कमी है, आप हर वक्त धन के कारण परेशान रहते हैं, तो इससे मुक्ति के लिए शनिवार के दिन शनि मंदिर में जाकर सरसों के तेल का दीपक अवश्य जलाएं और उस दीपक के अंदर थोड़े काले तिल अवश्य डालें और शनि देव से प्रार्थना करें। छठा उपाय, यदि कुंडली में किसी ग्रह के दोष के कारण जीवन कष्टों से भरा हुआ है तो इससे मुक्ति के लिए शनिवार के दिन काले कुत्ते को सरसों के तेल से चुपड़ी रोटी अवश्य खिलानी चाहिए। इससे कुंडली में मौजूद राहु और केतु के दोष समाप्त हो जाते हैं। सातवां उपाय, शनि देव की कृपा पाने के लिए शनिवार को पीपल के वृक्ष पर दोनों हाथ रखकर सात बार परिक्रमा करे और शनि देव के मंत्र का उच्चारण करे। आठवां उपाय, घर में सुख समृद्धि तथा ऐश्वर्य लाने के लिए शनिवार की शाम को पीपल के पेड़ के नीचे चौमुखा दीपक जलाना चाहिए। इससे शुभ फलों की प्राप्ति होती है। नौवां उपाय, अगर आप कामयाबी पाना चाहते हैं, शत्रु से मुक्ति पाना चाहते हैं, तो शनिवार के दिन एक कांसे की कटोरी में सरसों का तेल ले, उसमें एक सिक्का डालकर अपनी परछाई उस तेल में देखे और फिर इस तेल को शनि मंदिर में रख दे अथवा किसी जरूरतमंद को दान में दे। ऐसा करने से शनि देव अत्यंत प्रसन्न हो जाते हैं। दसवां उपाय, शनिवार के दिन काले घोड़े की नाल लाकर अपने घर के मुख्य द्वार पर लगा दे। ऐसा करने से लोगों की बुरी नजर से घर की और घर में रहने वाले लोगों की रक्षा होती है। शनिवार के दिन काली चीजों का दान करना बहुत ही शुभ होता है। इससे शनि देव अत्यंत प्रसन्न होते हैं। शनिवार के दिन बंदरों को काले चने खिलाने चाहिए और हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। शनिवार के दिन लोहे की चीजें अथवा अन्य काली चीजें नहीं खरीदनी चाहिए। ऐसा करना अशुभ माना गया है। शनिवार के दिन लाल रंग के कपड़े पहनने नहीं चाहिए। शनिवार को काले रंग के वस्त्र पहनना शुभ होता है। शनिवार के दिन लाल रंग की चीजें खाना वर्जित माना गया है। लाल रंग मंगल ग्रह का होता है। शनि और मंगल का टकराव शुभ नहीं होता है, इसीलिए इस दिन मंगल ग्रह से संबंधित कोई चीज नहीं खरीदनी चाहिए। शनिवार को मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। इस दिन शराब पीने वालों पर शनि देव कुदृष्टि डालते हैं। स्त्रियों को शनिवार के दिन बाल नहीं धोने चाहिए और अपने बाल खुले रखकर घर से बाहर निकलना नहीं चाहिए, अन्यथा नकारात्मक प्रभाव स्त्रियों के मस्तिष्क पर पड़ सकता है।
शनिवार के दिन बुजुर्गों का अपमान भी नहीं करना चाहिए। साथ ही शनिवार के दिन किसी भी प्राणी को परेशान नहीं करना चाहिए। शनिवार के दिन घर पर आए कौवे को अन्न अवश्य खिलाना चाहिए। शनिवार को घर के द्वार पर काली गाय का आना शुभ होता है। उस गाय को रोटी खिलाकर प्रणाम करना चाहिए। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में जय शनिदेव लिखना ना भूले। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।